हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल SMARTSTUDY में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर सिक्स करेंगे, जो कि class8 की है और सब्जेक्ट है सोशल साइंस, सामाजिक विज्ञान, इतिहास। ये worksheet 6august 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट। पाठ दो, व्यापार से साम्राज्य तक, उप विषय व्यापार से युद्धों तक। तो देखो किस तरह व्यापार करने ईस्ट इंडिया, ईस्ट इंडिया कंपनी युद्ध करने के लिए तैयार हो गई, उसके बारे में आज हम जानेंगे। औरंगजेब की मृत्यु के बाद मुगल शासक कमज़ोर हो गया था, क्षेत्रीय शासक अपनी ताकत दिखाने लगे थे। अब देखो पहले क्या था, मुगल राज साम्राज्य था, उससे क्या हो रहा था, वहाँ पे उन्हीं की चल रही थी। लेकिन औरंगजेब की मृत्यु के बाद जो मुगल शासक था वो कमज़ोर होने लगा और जो क्षेत्रीय शासक मतलब छोटे छोटे जो राजा थे वो अपनी ताकत दिखाने लगे। बंगाल के नवाब ने ईस्ट इंडिया कंपनी को रियायतें देने से मना कर दिया था। औरंगजेब ने ये कहा था, पिछली वर्कशीट में हमने देखा था कि ईस्ट इंडिया कंपनी से टैक्स नहीं लिया जाएगा ना, वसूली नहीं ली जाएगी, लेकिन जो बंगाल के नवाब थे उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी को रियायतें देने से मना कर दिया। व्यापार के अधिकार के बदले नजराने मांगे गए, साथ ही सिक्के ढालने और किलेबंदी बढ़ाने पर भी रोक की गई। तो बंगाल के नवाब ने देखो क्या किया, जो रियायतें औरंगजेब ने दी थी उस समय दी गई थी उनको मना कर दिया और उन्हें जो किलाबंदी वो करने शुरू कर दी थी। उन्होंने पहले क्या किया था, हमने पिछली वर्कशीट में देखा था कि पहले उन्होंने आके सिर्फ अपनी फैक्ट्रीज लगाई, उसके बाद उन फैक्ट्री के आसपास लोगों को रहने दिया और उसके बाद उस पर किलाबंदी करना शुरू कर दिया था। लेकिन बंगाल के जो नवाब थे उन्होंने इस किलाबंदी पर रोक कर दी थी। कंपनी और बंगाल के नवाब के बीच यह टकराव बढ़ता गया, धीरे धीरे जो उनके बीच में टकराव था, मनमुटाव बढ़ता गया। सन 1756 में अलीवर्दी खां की मृत्यु के बाद सिराजुद्दौला बंगाल के नवाब बने। तो 1756 के बाद कौन, सिराजुद्दौला बंगाल के नवाब बने। कंपनी को उनकी ताकत से भय था। कंपनी उनकी जगह एक ऐसा नवाब चाहती थी जो उनके इशारों पर नाचे। सिराजुद्दौला ने अपनी कंपनी को राजनीतिक मामले में टांग न अड़ाने का हुक्म दिया। तो सिराजुद्दौला ने क्या कहा कि भाई कंपनी अपना व्यापार करेगी, वो किसी भी राजनीतिक मामले में अपने हाथ या टांग नहीं अड़ाएगी। टैक्स अदा करने के लिए कहा। और क्या कहा भाई, टैक्स भी अदा करना है। देखो क्या कहा जा रहा है कि बंगाल के जो नवाब थे ना, उन्होंने सीधा मना कर दिया कि कंपनी भाई टैक्स भी देगी और जो रियायतें दी गई थी उनको उन्होंने मना कर दिया। उसके बाद अलीवर्दी खां की जब डेथ हो गई, उसके बाद सिराजुद्दौला जो थे वो ताकतवर राजा थे, वो बंगाल के नवाब बने और उन्होंने साफ साफ कह दिया कि कंपनी किसी भी तरह का कोई टांग नहीं अड़ाएगी राजनीतिक मामलों में। सिराजुद्दौला ने कंपनी को राजनीतिक मामलों में टांग न अड़ाने का हुक्म दिया और टैक्स अदा करने के लिए कहा, लेकिन कंपनी बात नहीं मानी। फलस्वरूप कासिम बाजार स्थित इंग्लिश फैक्ट्री पर नवाब ने कब्जा कर लिया। इसके फलस्वरूप क्या हुआ कि कासिम बाजार में स्थित इंग्लिश एक फैक्ट्री थी जिस पर नवाब ने क्या करी, क्योंकि जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी बात नहीं मान रही थी, इसीलिए उन्होंने एक इंग्लिश फैक्ट्री पर कब्जा कर लिया और कोलकाता के किले पर भी कब्जे के लिए आगे बढ़े। और क्या किया, एक तो फैक्ट्री पर जो ईस्ट इंडिया कंपनी की थी उसकी फैक्ट्री पर कब्जा कर लिया और इसके अलावा कोलकाता का जो उन्होंने किलाबंदी की थी उस पर भी उन्होंने कब्जे करने के लिए आगे बढ़े। इधर दूसरी तरफ इधर कंपनी ने रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में सेनाओं को रवाना कर दिया। अब जैसे ही ईस्ट इंडिया कंपनी को पता चला कि ऐसे ऐसे लोगों ने वहाँ पे इंग्लिश फैक्ट्री पर कब्जा कर लिया है और कोलकाता के किले पर भी कब्जा करने आ रहे हैं, तो रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में सेनाओं को रवाना किया गया। रॉबर्ट क्लाइव को नौसेना का भी साथ मिला। इस तरह कंपनी और सिराजुद्दौला के बीच में सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध हुआ। तो देखो क्या हुआ, अब सत्रह सौ सत्तावन में कंपनी, ईस्ट इंडिया कंपनी और सिराजुद्दौला के बीच में क्या हुआ, प्लासी का युद्ध हुआ। इसका नाम, इस स्थान का नाम यहाँ पाए जाने वाले पलाश के फूलों के कारण पड़ा। प्लासी के मैदान में रॉबर्ट क्लाइव के ने सिराजुद्दौला को हरा दिया। वहाँ पे क्या हुआ, देखो जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसने क्या किया, सिराजुद्दौला को हरा दिया। उनकी हार का एक बड़ा कारण था, आप देखो सिराजुद्दौला की हार का एक बड़ा कारण था जो उनका सेनापति था मीर जाफर, वो अंग्रेज़ों से जा मिला था। देखो यहाँ पे सिराजुद्दौला ने क्या कहा था कि भाई जो राजनीतिक मामले में ईस्ट इंडिया कंपनी कोई भी टांग नहीं अड़ाएगी, और इसलिए जब उन्होंने अंग्रेजों ने इनकी बात नहीं मानी तो उन्होंने इंग्लिश फैक्ट्री पर और कोलकाता के किले पर कब्जा करना शुरू कर दिया। जब ये बात इधर रॉबर्ट क्लाइव को अंग्रेजों की ईस्ट इंडिया कंपनी को पता चली तो उन्होंने सेना को रवाना कर दिया, सेना को चला दिया, भाई युद्ध करो जाके। और कौन सा युद्ध हुआ, प्लासी का युद्ध हुआ। किसके बीच में, कंपनी और सिराजुद्दौला के बीच में। अब सिराजुद्दौला यहाँ पे हार गए। रॉबर्ट क्लाइव ने क्या किया, सिराजुद्दौला को हरा दिया। इसका रीज़न क्या था कि उनका जो सेनापति था मीर जाफर वो अंग्रेजों से मिला हुआ था। सिराजुद्दौला मारा, मार दिया गया, मीर जाफर नवाब बन गया। अब क्या हुआ, इस युद्ध के बाद में जो सिराजुद्दौला थे उनकी डेथ हो गई और जो उनका सेनापति था मीर जाफर वो क्या बन गया, सेनापति से नवाब बन गया। इसके बाद कंपनी मीर जाफर को हटाकर मीर कासिम को नवाब बनाया, लेकिन जल्द ही कंपनी उनसे असंतुष्ट हो गई और सोलह सौ चौंसठ में बक्सर का युद्ध हुआ। अब आगे देखो क्या हुआ, अब कंपनी ने मीर जाफर को पहले तो क्या बना दिया था, नवाब बना दिया था, लेकिन वापस मीर कासिम को बनाया और मीर कासिम से भी वो असंतुष्ट थी, इसीलिए उन्होंने सोलह सौ चौंसठ में एक युद्ध हुआ, बक्सर का युद्ध हुआ। बक्सर के युद्ध के बाद उन्होंने मीर जाफर को पुनः नवाब बना दिया। लेकिन नवाब मीर जाफर की मृत्यु के बाद में, ध्यान से सुनना, मीर जाफर की मृत्यु के बाद में सोलह सौ पैंसठ में जो भी मुगल थे ना, उन्होंने अपना सारा मुगल बादशाह ने कंपनी को ही बंगाल की दीवानी दे दी। इस तरह कंपनी खुद ही नवाब बन बैठी। तो जो भी काम नवाब कर रहे थे तो मुगल बादशाह ने मीर जाफ़र की मृत्यु के बाद सारी जो दीवानी लेने का जितना भी सारा काम था वो ईस्ट इंडिया कंपनी को ही दे दिया और इस तरह आखिरकार कंपनी खुद ही नवाब बन बैठी बंगाल की। देखो ध्यान से यहाँ तक बड़ा इंटरेस्टिंग था, एक स्टोरी जैसे थी, इसको स्टोरी के जैसे समझना जरूरी है, क्वेश्चन से बाद में करना है, पहले समझना ज़रूरी है। आई होप कि आपको सबको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि समझ में आया, अगर नहीं आया तो दोबारा इसके लिए एक वीडियो बना देंगे। अब हम करते हैं क्वेश्चन आंसर, बहुत आसान है। दीवानी अधिकार से आप क्या समझते हैं? देखो बंगाल की दीवानी क्या होता है, भू राजस्व वसूल करने का अधिकार, तो यहीं से आंसर नंबर वन हो जाएगा, कहीं जाने की जरूरत नहीं। भू राजस्व वसूल करने के, जैसे कि जो टैक्स समझो, एक क्या एक टाइप का टैक्स है उस समय का, तो भू राजस्व वसूल करने का अधिकार को हम क्या कहते हैं, दीवानी अधिकार कहते हैं। बंगाल के नवाबों के और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच किन किन बातों पर विवाद था या प्लासी के युद्ध के क्या कारण थे? प्लासी के युद्ध के क्या कारण थे? उन्होंने कहा था भाई राजनीतिक टांग मामलों में टांग मत अड़ाओ तुम ना, लेकिन वो मान नहीं रहे थे। उन्होंने किले, कोलकाता के किले पर उन्होंने क्या किया, कब्जा किया और ईस्ट इंडिया कंपनी की जो वो एक फैक्ट्री थी उस पर कब्जा किया। यही कारण थे जिस, जिसकी वजह से प्लासी का युद्ध हुआ। तो आइए करते हैं इसका आंसर हम।
तो आइए देखते हैं इसका आंसर। अंग्रेज समस्त बंगाल पर अपना अधिकार चाहते थे। तो अंग्रेज क्या चाह रहे थे? पूरा बंगाल पर अपना अधिकार चाह रहे थे। क्लाइव के नवाबों ने दुश्मनों को अपना संरक्षण दे रखा था। जो क्लाइव के नवाब थे उन्होंने क्या कहा था? दुश्मन जो थे उनको अपना संरक्षण दे रखा था। क्वाइल सिराजुद्दौला की गद्दी से हटाकर अपने समर्थक मीर जाफर को बंगाल का नवाब बनाना चाहते थे। तो ये कुछ कारण थे बंगाल के जो प्लासी युद्ध के। ध्यान से समझो कि अंग्रेज जो थे समस्त बंगाल पर अपना अधिकार जमाना चाहते थे। जो क्वाइल ने नवाब के दुश्मनों को अपना संरक्षण दे रखा था, जो कि मीर जाफर था ना, और उन्होंने क्या किया, सिराजुद्दौला को गद्दी से हटाकर वो किसको, मीर जाफर को बंगाल का नवाब बनाना चाहते थे। तो ये है प्लासी युद्ध के कारण। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तीन देखते हैं। सिराजुद्दौला की हार का मुख्य कारण क्या था? आप बताओ कि क्या था? जो उनका सेनापति था मीर जाफर, वो किससे मिला हुआ था? अंग्रेजों से मिला हुआ था। तो हम यहाँ लिखेंगे सिराजुद्दौला की हार का एक बड़ा कारण उनका सेनापति मीर जाफर था, जो अंग्रेजों से मिला हुआ था। कहीं और जाने की जरूरत नहीं, अच्छे से आपका आंसर दिया गया है तो हम यहीं से कर लेंगे कि सिराजुद्दौला हार का एक बड़ा कारण उनका सेनापति मीर जाफर था, जो अंग्रेजों से मिला गया था। तो ये हो जाएगा आंसर नंबर तीन। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। कंपनी किस प्रकार खुद नवाब बन बैठी? देखो क्या हुआ था, उन्होंने मीर कासिम को बनाया, फिर मीर कासिम से वापस मीर जाफर को बनाया। उनकी मृत्यु के बाद जो भी मुगल बादशाह थे उन्होंने क्या किया, अपनी सारी की सारी जो बंगाल की नवाबी थी ना वो किसको दे दी, ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दी। और इस तरह क्या हुआ था, जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वही क्या बन बैठी, नवाब बन बैठी। तो देखो आप यहाँ से लिखेंगे इसका आंसर, आंसर नंबर फोर जो है सोलह सौ सॉरी सत्रह सौ चौंसठ के में बक्सर के युद्ध, या तो ऐसे लिख दो, सोलह सौ चौंसठ में बक्सर का युद्ध हुआ। अंग्रेजों ने युद्ध के बाद मीर जाफर को नवाब बनाया। उनकी मृत्यु के बाद सत्रह सौ पैंसठ में मुगल बादशाह ने कंपनी को ही बंगाल की दीवानी या भू राजस्व वसूल करने का अधिकार दे दिया और इस तरह कंपनी खुद ही नवाब बन बैठी। स्टूडेंट मुझसे कहते हैं कि छोटा आंसर लिखाओ, लेकिन हमें डिटेल तो लिखनी पड़ेगी कि बक्सर का युद्ध हुआ था जिसमें मीर जाफर नवाब बना था और नवाब उसकी मृत्यु के बाद, या यहाँ से लिखो मीर जाफर की मृत्यु के बाद सोलह सत्रह सौ पैंसठ में मुगल बादशाह ने ही कंपनी को बंगाल की दीवानी दे दी कि भाई तुम ही वसूलो। इस तरह से कंपनी खुद ही नवाब बन बैठी। तो आज की वर्कशीट एक स्टोरी की जैसे करो, आपको हिस्ट्री जो पढ़नी है ना एज ए स्टोरी पढ़नी है, ऐसा नहीं कि आपको बस उसको रटना है, स्टोरी करके करोगे तो आपको समझ में आएगी। तो आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you guys.